हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं D pharma entrance exam 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से एक, एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है Mitosis एंड Meiosis में डिफरेंसेस, यानी समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन में क्या अंतर है। पहली बात देखेंगे समसूत्री विभाजन क्या है, अर्धसूत्री विभाजन क्या है, उसमें क्या डिफरेंसेस है, क्योंकि इस टॉपिक से कम से कम आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर आएगा। तो विद इन टेन मिनट्स आप दस मिनट के इस लेक्चर को यदि ध्यान से देखते हैं तो आप एक क्वेश्चन के पक्के दावेदार बनेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग जो थ्योरेटिकली देखने से पहले हम लोग देखेंगे कि एक डायग्राम की मदद से कि क्या है Mitosis, क्या है Meiosis, जो कि मैं आपको दिखाने वाला हूं। एक ब्लैंक पेपर पे हम लोग आते हैं। सबसे पहली बात, अगर Mitosis की बात करें तो समसूत्री विभाजन होता है। ठीक है, Mitosis की बात करें जिसको हम लोग क्या कहते हैं, समसूत्री विभाजन कहते हैं, तो ये जो Mitosis है ये क्या होता है, तो देखिए यदि कोई सेल है, ध्यान से सुनिएगा, अच्छा कॉन्सेप्ट है ना। कोई सेल है जो कि डिप्लॉइड है, क्या है, डिप्लॉइड है। डिप्लॉइड मतलब क्या होता है, डिप्लॉइड मतलब क्या होता है, वैसा सेल जिसमें कि क्रोमोसोम क्या हो, पेयर में प्रेजेंट हो, टू एन हो, क्या हो, टू एन हो, उसको डिप्लॉइड कहते हैं। और एक सेल होता है जो कि क्या होता है, हैप्लॉइड होता है। हैप्लॉइड सेल के एग्जांपल्स क्या होते हैं जो कि हैप्लॉइड होते हैं वो बताइए। हमारे गैमीट्स होते हैं जैसे स्पर्म एंड ओवम, क्या है, स्पर्म एंड ओवम, ये सब क्या है, हैप्लॉइड सेल्स है। और हमारे बॉडी के जितने भी सेल्स होते हैं वो क्या होते हैं, डिप्लॉइड सेल्स होते हैं। तो यदि कोई डिप्लॉइड सेल है उसमें डिवीजन हो रहा है, उसमें क्या हो रहा है, डिवीजन हो रहा है, तो वो क्या किया, दो सेल बनाएगा। वो क्या करेगा, दो सेल बनाएगा, दो नया सेल बनाएगा, और जो नया सेल बनेगा वो भी क्या बनेगा, टू एन ही बनेगा। मतलब पहले भी वो टू एन था और अब भी जो नया सेल बन रहा है वो टू एन ही बन रहा है। मतलब जो गुणसूत्र का संख्या यदि ह्यूमन में कितना है, टू एन बराबर छियालीस, तो इसमें भी टू एन बराबर छियालीस ही रह जाएगा, इसमें भी बराबर छियालीस रह जाएगा। मतलब गुणसूत्र का संख्या क्या हो गया, स्थिर रहता है। लेकिन क्या होता है Meiosis में, देखिए क्या होता है, यदि कोई सेल है यदि कोई सेल है वो डिप्लॉइड सेल है और डिप्लॉइड सेल क्या करता है, डिवीजन करता है, तो Meiosis दो फेज में होता है, दो स्टेज में होता है। पहला क्या होता है Meiosis वन, उसके बाद क्या होता है Meiosis टू। तो Meiosis वन के दौरान क्या होता है कि ये दो कोशिका बनता है, ठीक है, और ये टू एन से क्या क्या बन जाता है, एन बन जाता है। क्या बन जाता है, एन बन जाता है, मतलब आधा हो जाता है। यदि यहाँ पे टू एन बराबर छियालीस क्रोमोसोम था तो यहाँ कितना हो जाता है, तेईस, यहाँ कितना हो जाता है, तेईस। तो क्रोमोसोम का नंबर घट जाता है और यहीं पे ये रुकता नहीं है, बल्कि एक बार और डिवाइड करता है। पूरा प्रोसेस अभी नहीं कंप्लीट हुआ, अब जाके कंप्लीट हुआ। ये सेल फिर से अपने आप को डिवाइड करता है और ये एन ही रह जाता है, ऐसा नहीं कि एन बाई टू हो जाता है, फिर एन ही रह जाता है। और ये जो कोशिका है फिर से डिवाइड होता है ये भी, और ये भी एन ही रह जाता है। तो मतलब है यहाँ पे ये पहला प्रोसेस जो हुआ उसको हम लोग Meiosis वन कहते हैं, और दूसरा प्रोसेस जो हुआ क्या हुआ, Meiosis टू हुआ। क्या कहलाता है, Meiosis टू कहलाता है। तो Meiosis वन को रिडक्शनल डिवीजन भी कहते हैं। क्या कहते हैं, रिडक्शनल डिवीजन। और Meiosis टू को क्या कहते हैं, इक्वेशनल डिवीजन, क्योंकि यहाँ पे रिडक्शनल नहीं हो रहा है ना, रिड्यूस नहीं हो रहा है, गुणसूत्र का संख्या समान हो रहा है। प्लस Meiosis टू को किसके समान माना जाता है, Mitosis के। क्यों? क्योंकि देखिए Mitosis में टू एन टू एन रह जाता है ना, मतलब गुणसूत्र का संख्या समान रहता है। उसी तरीके से Meiosis टू में भी एन से एन ही रह गया, मतलब गुणसूत्र का संख्या समान रह गया। तो Meiosis वन और Meiosis टू, ठीक है। प्लस इसमें खास बात है Meiosis में एक डिप्लॉइड सेल से एक डिप्लॉइड सेल से चार हैप्लॉइड सेल बनते हैं। यहाँ कितना क्या बन रहा है, हैप्लॉइड बन रहा है। एक से कितना, एक डिप्लॉइड सेल से चार हैप्लॉइड सेल, बल्कि यहाँ पे Mitosis में एक डिप्लॉइड से दो डिप्लॉय डिप्लॉइड सेल ही बनते हैं। क्लियर? इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। क्या बोल रहा हूं मैं, Mitosis यानी समसूत्री विभाजन। इसमें क्या होता है, एक डिप्लॉइड सेल से जो सेल बनते हैं दो गो, वो दोनों डिप्लॉइड ही होते हैं। बल्कि जो Meiosis होता है उसमें एक डिप्लॉइड सेल से उसमें चार हैप्लॉइड सेल बनता है। क्लियर? Meiosis में गुणसूत्र का संख्या आधा हो जाता है, जबकि Mitosis में गुणसूत्र का संख्या समान रहता है। क्लियर? Meiosis Mitosis किसमें होता है, तो ये कायिक कोशिकाओं में देखने को मिलता है। कायिक कोशिका मतलब क्या हुआ, सोमैटिक सेल। सोमैटिक सेल, देखिए सेल दो प्रकार के मान सकते हैं यहाँ पे इस बेसिस पे। सोमैटिक सेल, बॉडी में जितने भी सेल्स हैं सब सोमैटिक सेल हैं, बस किसको छोड़ के, gamete mother cell. Gamete mother cell, क्योंकि देखिए जो हैप्लॉइड बनाना है वो कहाँ पे बनेगा, जहां गैमीट फॉर्मेशन हो, क्योंकि हमारा जो हैप्लॉइड सेल है वो क्या है, गैमीट है, स्पर्म और ओवम है। स्पर्म ओवम बनता किससे है, तो रिप्रोडक्टिव मदर सेल से, स्पर्म मदर सेल से, ओवम मदर सेल से। तो जो भी मदर सेल है यानी स्पर्म मदर सेल या फिर ओवम मदर सेल, दोनों को मिला के हम लोग रिप्रोडक्टिव मदर सेल कह सकते हैं, यानी जननिक मातृ कोशिकाएं, इसमें ही देखने को मिलता है Meiosis. ठीक है। और जितने भी बॉडी सेल्स हैं वहां पे क्या देखने को मिलता है, Mitosis देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए अब एक डायग्राम से हम लोग देख लेते हैं ये किस चीज का बात है। यहाँ पे क्या हो रहा है, Mitosis हो रहा है। Mitosis हो रहा है मतलब ये यदि सेल है तो इस सेल में यदि अभी टू एन है, क्या है, टू एन है, तो ये डिवाइड होने के बाद भी क्या होगा, ये भी टू एन होगा, ये भी टू एन होगा। ठीक है, और एक से कितना बन गया, दो बन गया, टू डिप्लॉइड सेल बन रहा है ना, देखिए टू डिप्लॉइड सेल बन रहा है। जबकि Meiosis में देखिए किस प्रकार से होता है, एक सेल है, एक सेल यदि यहाँ टू एन है तो उसमें सबसे पहले Meiosis वन होगा, और पता है ना Meiosis वन के दौरान ही यह क्या चीज में बदल जाता है, एन एन में बदल जाता है, क्या में, एन में, यानी हैप्लॉइड में। और ये सेल फिर से दो, दो बार में डिवाइड हो जाता है, दो भाग में, और ये एन ही रह जाता है। ठीक है, और ये भी फिर से क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ये एन ही रह जाएगा। तो इस प्रकार से एक से कितना बन गया, चार, एक से कितना बन गया, चार। तो Meiosis वन और Meiosis टू कंप्लीट हुआ। एक से बनता है चार, किसमें, Meiosis में, और Mitosis में क्या, एक से दो। इस तरीके से हमारा Mitosis और Meiosis आप समझ गए। अब हम लोग चलिए बात करते हैं क्या हमारा क्वेश्चन किस प्रकार से आता है। देखिए सब समझ में आ जाएगा।
समसूत्री विभाजन होता किसमें? कायिक कोशिकाओं में होता है। हमने बता दिया कि हमारे बॉडी के जितने भी सेल्स हैं वो सभी क्या है? कायिक सेल है। कायिक कोशिका यानी सोमैटिक सेल है। क्या है? सोमैटिक सेल है, ठीक है। और जितने भी जननिक कोशिकाएं होती हैं जो कि गैमीट बनाती हैं वो क्या होते हैं, उसमें क्या होता है? अर्धसूत्री विभाजन होता है। क्यों? क्योंकि गैमीट बनाना है यानी अर्धसूत्री बनाना है तो हाँ, मतलब क्या है, एन बनाना है, हैप्लॉइड बनाना है। कहाँ पे बनेगा? जननिक कोशिकाओं में ही, क्योंकि वही ना बनाते हैं गैमीट, तो इसलिए जननिक कोशिका। ये पॉइंट क्लियर हुआ। ये इसमें कितने सेल बनते हैं? दो द्विगुणित कोशिकाएं बनती हैं। देखिए द्विगुणित मतलब डिप्लॉइड। कितने बन रहे हैं यहाँ पे Mitosis में? दो, दो द्विगुणित कोशिकाएं बन रही है ना, तो वही बात बोला है, दो द्विगुणित कोशिकाएं। और इसमें चार अगुणित कोशिकाएं, अगुणित मतलब क्या हुआ? हैप्लॉइड। क्या हुआ? हैप्लॉइड हुआ, ठीक है। चार अगुणित कोशिकाएं बनती है। देखिए कितना बन रहा है, चार, एक दो तीन चार, चार बना ना, चार हैप्लॉइड सेल्स बनते हैं। क्लियर। चलिए अब हम लोग बात करते हैं अनुवांशिक पदार्थ इसमें स्थिर रहते हैं। स्थिर रहने का मतलब है कि यदि टू एन था तो बाद में जो बना है उसमें भी क्या रहेगा, टू एन ही रहेगा। मतलब पहले भी छियालीस था तो जो संतति कोशिकाएं बनी हैं उसमें भी क्या होगा, छियालीस ही होगा। लेकिन इसमें क्या होता है, गुणसूत्र की संख्या आधी हो जाती है। गुणसूत्र की संख्या क्या हो जाती है, आधी हो जाती है, ठीक है। Mitosis थोड़ा फास्ट होता है तो समसूत्री विभाजन एक से दो घंटे में समाप्त हो जाती है, जबकि अर्धसूत्री विभाजन 24 घंटे का समय लेती है। कितना? 24 घंटे का समय लेती है। फिर जो Mitosis में जीन विनिमय नहीं होता, यानी क्रॉसिंग ओवर, क्रॉसिंग ओवर जो एक नया टॉपिक है क्रॉसिंग ओवर, ये हम लोग किसी अगले वीडियो में बात करेंगे। यहाँ पे आप सीधा ध्यान रख लीजिए, क्रॉसिंग ओवर Mitosis में देखने को नहीं मिलता है, जबकि Meiosis में क्रॉसिंग ओवर देखने को मिलता है। और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है क्रॉसिंग ओवर, ये हमने पेड क्लासेस में काफ़ी डिटेल में बात करी है क्रॉसिंग ओवर के बारे में, यानी जीन विनिमय के बारे में। इतना जान लीजिए आप कि जीन विनिमय सिर्फ Meiosis में देखने को मिलती है, ठीक है। इस तरीके से आपने हमारा Mitosis और Meiosis में काफ़ी अच्छे तरीके से डिफरेंस समझ लिया होगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं, यदि आप डिटेल में हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स को पूरे चैप्टर वाइज में, पूरे डी फार्मा के कंप्लीट एंट्रेंस एग्जाम के सिलेबस को, तो हम आपके लिए हम लोगों ने एक बैच लॉन्च करा है हमारे ऐप पर D pharma entrance exam 2023 के नाम से, जिसमें कि हम लोग क्या क्या प्रोवाइड करने वाले हैं। तो biology सब्जेक्ट्स के complete recorded video lectures provide करने वाले हैं, plus e book PDF notes चारों सब्जेक्ट्स के करेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ biology. हमारी बात फिजिक्स और केमिस्ट्री के टीचर से भी हो चुकी है, कुछ दिन में फिजिक्स केमिस्ट्री के भी टीचर्स अवेलेबल हो जाएंगे, तो उसके भी वीडियो लेक्चर्स आपको मिलने लगेंगे। अभी फिलहाल हमारे पास biology के टीचर्स, biology मैं खुद पढ़ाता हूँ वहाँ पर, तो biology के कंटेंट बहुत अच्छे तरीके से वहाँ प्रोवाइडेड है। वहाँ पर साइटोलॉजी फ्री ऑफ कॉस्ट डाला हुआ है, जूलॉजी में आपका डाइजेस्टिव सिस्टम का first lecture as a demo lecture आप देख सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। ऑनलाइन टेस्ट होता है, मॉडल पेपर प्रैक्टिस करवाने वाले हैं, प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट सिखाने वाले हैं, और आपका एग्जाम स्ट्रेटेजी यही है कि यदि आपका biology में 40 से 45 क्वेश्चन सही हो गया तो आपका सिलेक्शन कंफर्म यहीं से हो जाता है, ठीक है। 10-5 अगर फिजिक्स केमिस्ट्री हो गया उधर से ही काम हो गया। तो इतना आपको करना है। biology यदि पढ़ना है तो आप इतना चीज़ अगर चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा, आप सबसे पहले मोबाइल में जाइए और Udit pharmacy सर्च कीजिए प्ले स्टोर पर जाकर और उसको इंस्टॉल कीजिए। मोबाइल नंबर डालिए, ओटीपी डालिए, उसके बाद नाम, ईमेल आईडी डालिए। उसके बाद आपको स्टोर वाले सेक्शन में आएंगे तो आपको एक कोर्स दिख जाएगा D pharma entrance exam by Udit pharmacy, जिसका कि प्राइस काफ़ी लो है अभी फिलहाल 499 रुपीज़। और कुछ दिन में जब एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म आ जाएगा देन इस कोर्स का प्राइस हाइक हो, हो सकता है, ठीक है, हो सकता है नहीं होगा ही, इसलिए आप लोग जल्दी से जल्दी जुड़कर हमारे साथ पढ़ सकते हैं, ठीक है। और अभी से ही अपनी तैयारी को स्ट्रांग रखिए ताकि एग्जाम के टाइम में आपका दिमाग का प्रेशर थोड़ा सा कम रहे और आपका सिलेक्शन का चांस ज़्यादा रहे, ठीक है। और क्या करना है भैया, यदि आप एक्चुअली में डी फार्मा एंट्रेंस एग्जाम के कैंडिडेट हैं, तीन काम करिए। सबसे पहली बात है, Udit Academy नाम से टेलीग्राम यूट्यूब चैनल है Udit Academy नाम से, Udit Academy नाम से, जहां पे कि डी फार्मा एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड हर तरीके की बातें की जाती है, फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस भी प्रोवाइड करे जाते हैं, उसको सब्सक्राइब कीजिए। Udit Academy नाम से टेलीग्राम चैनल है, उसको भी सब्सक्राइब कीजिए, ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर जाइए, Udit Academy सर्च कीजिए, देन ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद आप यदि हमारे साथ पेड क्लासेस के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं तो आपको इंस्टॉल करके उसमें कोर्सेज में ज्वाइनिंग ले लीजिए, ठीक है। चलिए, आशा करता हूँ कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी, Mitosis और Meiosis में डिफरेंसेस और कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, आपसे क्वेश्चन बनने की भी चांसेस हैं, आप ट्राई कर लीजिए इस टॉपिक से, ठीक है। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.